Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। Welcome on my channel triple two tarot Hindi Urdu. और आज मैं रीडिंग करूँगी पिक अ कार्ड मई 2022। आप लोगों के लिए मई 2022 में क्या होने वाला है, आ, क्या प्रिडिक्शंस हैं, ब्लेसिंग्स हैं आपके लिए, क्या Fortune है, क्या गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए इस मंथ में जो है वो होने वाली है, आपके लिए लव मैसेजेस क्या हैं या ओवरऑल आप लोगों के लिए मैसेजेस क्या हैं आम, जो आपको सुनने ज़रूरी हैं या आपके लिए नेक्स्ट जो है वो आपकी लाइफ में होने वाला है। आम, हम लोग मई में टू एक्लिप्स जो है वो विटनेस करेंगे। एक होगा लूनार एक्लिप्स और एक होगा सोलर एक्लिप्स, ठीक है। तो ये जब भी एक्लिप्स जब लाइफ में आते हैं या जिस वक्त भी आते हैं लाइफ में हमारी, ये चेंज लेके आते हैं, बहुत बड़ा बिग एक शिफ्ट लेके आते हैं हमारी लाइफ में। तो जो मई का मंथ है वो काफ़ी स्ट्रांग होगा, काफ़ी हैवी एनर्जीज होंगी, काफ़ी हैवी प्लैनेट्स होंगे, चीज़ें बहुत चेंज होंगी आपकी लाइफ में। मर्क्यूरी रेट्रोग्रेड भी होगा मई में, तो बहुत सारी चीज़ें पास्ट वाली आएंगी, पास्ट वाली चीज़ों, लोगों के साथ मिलना या बहुत सारी काफ़ी ऐसे पुराने मसले हैं वो दोबारा से खड़े हो जाएंगे, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जो आपको डेफिनेटली विजिट करेंगी, रीविजिट करेंगी फ्रॉम पास्ट। कुछ पास्ट वाली प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं जो वापस आएँ, पास्ट वाले लोग भी आ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें होंगी मई में। तो ये मैं उन, उनकी बात कर रही थी, लेकिन we will see कि आप लोगों की लाइफ में क्या चेंज आएगा, because the month of May is very very important, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपकी लाइफ में, चाहे वो लव है, कैरियर है या ओवरऑल आपकी लाइफ में है। और जब भी इक्लिप्स की शिफ्ट्स होती है वो बहुत पावरफुल चेंज आता है, तो वो या तो आपके आपकी अपनी पर्सनल लाइफ में चेंज आता है, आपके अंदर भी चेंज आता है, क्योंकि जब तक आप कुछ नहीं करेंगे तब तक कुछ होगा नहीं। तो ये एक बहुत अच्छा मौका है उन लोगों के लिए जो कुछ करना चाहते हैं, कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं या आप ऑलरेडी कुछ प्लान कर रहे हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मंथ है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये चीज़ें, ये क्लिप्स जो हैं वो आपकी लाइफ को चेंज कर देंगे, शेक कर देते हैं लाइफ को, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, इस तरह की एनर्जी होती है ये क्लिप्स की, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। जैसा कि मैं हमेशा अपने चैनल पे कहती हूँ अपनी वीडियोस में, ये जनरल रीडिंग है, take what resonate and leave the rest, ठीक है। आम, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो करें, आप टिकटॉक पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं पर्सनल रीडिंग ऑफर्स नहीं करती, तो जो लोग आपको कमेंट्स में जो है वो जिन्होंने मेरी पिक्चर लगाई हुई होती हैं या जो आपको अगर कोई व्हाट्सएप करता है, ईमेल करता है, वो मैं नहीं हूँ, ठीक है। वो फेक अकाउंट्स हैं, वो वो स्कैमर्स हैं, अपने आप को बचाइए उन लोगों से। मैं बिल्कुल क्लेम नहीं करूँगी क्योंकि मैं ऑफ़र नहीं करती personal readings, ओके। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आपके सामने दो ग्रुप हैं, आप चूज़ कर लीजिए पाइल, और अपने नेम के लिहाज से भी आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, या जो पाइल आपको अट्रैक्ट करी है आप उस लिहाज से भी चूज़ करते हैं। और हम स्टार्ट करेंगे आज की reading, life shuffling, life questions, basically कि क्या हो रहा है क्या नहीं होगा। लेकिन मैंने ऑरेकल्स कार्ड ऑलरेडी सेलेक्ट किए हैं, तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग।
Pile number one जिन्होंने लेटर्स ए टू एम जिनके हैं, ठीक है, ये आपकी रीडिंग है, वेलकम. और जिन्होंने ये वाला कार्ड सेलेक्ट किया है, लेट्स सी कि मई 2020 में आपकी लाइफ 22 में आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आने वाली हैं। Let's see, we have a playfulness, laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer. So आप हो सकता है किसी को मिलो या आपकी, आप अगर इस वक्त किसी को डेट कर रहे हो तो आप दोनों के दरमियान में फ़न काफ़ी होगा, एडवेंचर होगा। अपने आप को हील कीजिए लाफ्टर के साथ, फ़न के साथ, मेमोरीज बनाइए। और अगर आप सिंगल हैं तो हो सकता है आप किसी को मिलें तो उसमें प्लेफुल रहिएगा रिलेशनशिप में। ज़्यादा किसी को मिलते ही बिल्कुल ये नहीं कह देना कि भी जो है ना मुझे शादी करनी है या मुझे सीरियस कमिटमेंट चाहिए, ठीक है। अगर वो इंसान आपके काबिल है और आपको लगता है कि वो अच्छा इंसान है, अच्छी लड़की है, तो उसके ऊपर आते ही पहले प्रेशर नहीं डाल देना। इस कार्ड का ये मतलब है कि आप पहले एक दूसरे को जानें, एक दूसरे के साथ फ़न करें, अपनी केमिस्ट्री बिल्ड करें, फ्रेंडशिप बिल्ड करें, उसके बाद आगे करें रिलेशनशिप को, ठीक है। आते ही उस बंदे को ये नहीं कह देना पहले कि मैंने रिलेशनशिप में है जो आ, जो है ना मुझे कमिटमेंट चाहिए, मैंने शादी करनी है, तो वो तो भाग जाएगा या भाग जाएगी लड़की, ठीक है। तो get to know each other. लेकिन ये जिसके साथ आप डील करें उस इंसान की एनर्जी भी हो सकती है कि वो सिर्फ फ़न करना चाहते हैं, आपको जानना चाहते हैं, आपके साथ एक अच्छी मेमोरीज़ बनाना चाहते हैं, एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, उसके बाद वो आगे डिसाइड करेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं मज़ीद आपके लिए मई में क्या होगा। लेकिन प्लेफुलनेस की एनर्जी है और जो लोग मैरिड कपल हैं दे कैन हैव फन, अपना टाइम स्पेंड करें अपने पार्टनर के साथ, good make make good memories, ठीक है। जो सिंगल हैं हो सकता है आपकी किसी से मुलाकात हो, लेकिन स्टार्ट एज अ फ्रेंडशिप होगी, फ्लर्ट होगा, या आप ऑलरेडी कर रहे हो किसी के साथ, ठीक है, फ्लर्टिंग, फ्रेंडशिप और इस तरह की बातें। तो देखते हैं और मज़ीद क्या है। We have a yin and yang, we have action या lot of yin and yang energy यहाँ पे भी नज़र आ रहा है, बैलेंस एनर्जी होगी। The next is man holding a coin. फिर है हमारे पास मैसेज इन द बॉटल, या we have peace, lot of birds. आप हो सकता है बहुत ज़्यादा बर्ड्स देख रहे हैं, ठीक है। You may be born into a horse year of Chinese, या जो जिस इंसान के साथ आप डील करने वाले हो या आने वाला है आपकी लाइफ में एंटर होने वाला है, उनका हो सकता है ये। We have celebration, three of cups, we have heart chakra या more green, more green. The next is the mental conflict. So ये इंसान गंजा हो सकता है, बैल्ड हो सकता है, ये आप भी हो सकते हो। कुछ लोगों के लिए इस इंसान, हम्म, कुछ लोगों के लिए ये इंसान <laughs> गंजा है, बैल्ड है, और कुछ लोगों के लिए इस इंसान के बाल बड़े होंगे, you know, like they have a long hair, specially this is a guy. Um, okay, yeah I was not noticing it. Okay, तो सबसे पहली चीज़ जो मुझे आप हो सकते हैं आपकी एज जो है वो 15 है, 17 है, 22 है, 24, 42, 34, 23, ये स्पेसिफिक आप लोगों की एज हो सकती है या इस इंसान की जिसके साथ आप डील कर रहे हो या आपके पास आने वाला इंसान। Now let's see, we are talking about playfulness. Um, with the yin and yang and, uh, um, ये वाला जो कार्ड है ये, ये बात कर रहा है कि यिन एंड यांग एनर्जी, जब भी मैं इस कार्ड को देखती हूँ इट्स अ सोलमेट कार्ड, ठीक है। तो एक ऐसा इंसान जिसके साथ आपका सोलमेट कनेक्शन होगा, और कनेक्शन क्या होगा, हार्ट बेस पे होगा, ठीक है, आप या तो इस इंसान को ऑलरेडी जानते हो तो आपकी इस इंसान के साथ यूनियन होगी विद द थ्री ऑफ कप्स, ठीक है, या आप इस इंसान को मज़ीद करीब होके जानोगे, फ्रेंडशिप, आपकी जो फ्रेंडशिप है वो मज़ीद क्लोज होगी। या हो सकता है आप फ्रेंड्स से लवर बनो, क्योंकि यहाँ पे हार्ट चक्रा है, ठीक है, फ्रेंडशिप से लव की तरफ, मतलब आपका हार्ट ओपन होगा एक दूसरे के लिए, that you falling in love. हो सकता है ये आपकी एनर्जी है that you falling in love with your friend, या आपका फ्रेंड आपके साथ लव करता है तो वो आपको एक्सप्रेस करेगा अपनी फीलिंग्स को, क्योंकि यहाँ पे है message in the bottle. So कोई डेफिनेटली आपका सीक्रेट एडमायरर है या आपको लाइक करता है, ये इंसान आपके फ्रेंड सर्कल में है या आपका फ्रेंड है या आपके इर्द गिर्द है कहीं पे भी, जहाँ पे भी आप वर्क करते हो, या with this man holding a coin, ठीक है, जो ये इंसान आपकी तरफ एक्शन लेगा इस मंथ, मोस्टली इस मंथ। और कुछ लोगों के लिए ये इंसान आपसे कांटेक्ट करेगा because I am seeing a lot of greenery here. So अभी जो है ये इंसान सोच रहा है, क्योंकि मेंटल कन्फ्लिक्ट है इस इंसान को, ठीक है, इस इंसान को समझ नहीं आ रही आपके पास अप्रोच कैसे करे, आपको एक्शन कैसे ले आपकी तरफ। कुछ लोगों के लिए ये वो इंसान भी हो सकता है मतलब जिसके साथ आपका इस वक्त अभी बात नहीं चल रही है, और ये इंसान आपके साथ पीस चाहता है, with a peace and mental conflict. वो नहीं चाहता कि आपके साथ मज़ीद झगड़ा रहे। आ, आपका फ्रेंड भी हो सकता है ये, ठीक है, ज़रूरी नहीं है लवर है, ये लवर नहीं है, ये फ्रेंड भी हो सकता है आपका फ्रेंड है, कोई क्लोज फैमिली सर्कल है, ठीक है, फैमिली का मेंबर है, कोई कुलीग भी हो सकता है। ऐसा इंसान जिसके साथ आपका कन्फ्लिक्ट है, आप दोनों के दरमियान में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, इस मंथ आप दोनों के दरमियान में वो पीस आएगा, क्योंकि वो इंसान चाहता है कि वो आपसे बात करें। क्योंकि ये मरकरी रेट्रोगेट से हम गुजरेंगे मई में, तो हो सकता है ये कोई ओल्ड फ्रेंड है, ओल्ड कुलीग है, फैमिली मेम्बर है, जिसके साथ भी आपका ये टाँका भिड़ा भिड़ा था, या जिसके साथ भी आपने कोई झगड़ा किया था, या इस इंसान ने आपके साथ झगड़ा किया था, तो अब ये इंसान अपने हार्ट को ओपन करना चाहता है और पीस लाना चाहता है आप दोनों के रिलेशनशिप में, इस फ्रेंडशिप में, इस रोमांटिक पार्टनरशिप में। ये फैमिली का मेम्बर भी हो सकता है, प्लेटोनिक भी हो सकता है, ठीक है ना, क्योंकि इस रीडिंग को सब लोग देख रहे हैं। आ, तो ये यहाँ पे चांसेस हैं। यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स का मतलब ये भी है कि हो सकता है आप किसी की पार्टी अटेंड करें, फंक्शन है, कोई शादी है, कोई इंगेजमेंट है, वो भी इस मंथ आप अटेंड करेंगे। सो डेफिनेटली गो देयर, आपको अच्छा फील होगा, specially if you are going through some type of a struggle. ये बहुत अच्छा टाइम है कि आप अपना टाइम दूसरे लोगों के साथ स्पेंड करें। Now I am also seeing with this message in the bottle, एक इंसान है वो आपको मैसेज करेगा, कोई इंसान भी हो सकता है ये, जैसे मैंने आपसे कहा, वो आपको मैसेज करेगा, वो इंसान आप एक्शन लेना चाहता है, लेकिन इस इंसान को समझ नहीं आ रही है आपको एक्सप्रेस कैसे करे, आपको बताए कैसे। ये मैसेज आपको किसी के वर्क की वजह से भी मिल सकता है, ठीक है, कोई आपके साथ वर्क करना चाहता है और आपको रिसीव होगा मैसेज, तो आपने एक्शन लेना है, आपको पार्टनरशिप करनी है उस इंसान के साथ विद यिन एंड यांग, ठीक है। तो ये पार्टनरशिप आपको आगे फाइनेंशियली हेल्प कर सकती है, ठीक है। मिलजुल के काम, मतलब हो सकता है टू और थ्री मेंबर्स हैं, कुछ ऐसा काम है जिसमें टीम प्लेयर, टीम वर्क की ज़रूरत है, तो वो भी यही चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, ठीक है, जो आपको करना पड़ेगा। लेकिन आपने एक्शन करना है, टाइम ज़्यादा नहीं लेना, क्योंकि ये एक फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी है जो आपको मैसेज रिसीव होगा, या आपको आ, फाइनेंशियल कोई ऐसे एक आइडिया आता है, कोई आपको बताता है कि यहाँ पे अप्लाई कर दो या ये कर दो, तो आपने उसके लिए इंस्टेंट एक्शन लेना है, तो तभी जाके आपके लिए ये वर्क जो है वो सीधा हो जाएगा जो भी आप करना चाह रहे हो। अब मज़ीद देखते हैं आप लोगों के लिए और क्या हो रहा है। यहाँ पे हार्ट चक्र है तो डेफिनेटली इस मंथ आपको कोई ऐसी सेलिब्रेशन करनी पड़ेगी या कोई ऐसी खुशी है, कोई चीज़ ऐसी है जो आप सेलिब्रेट करेंगे और ये दिल से खुशी है, आप दिल से खुश होंगे, दैट्स रियली गुड, ठीक है। With heart chakra and three of cups, ये आपकी फ्रेंडशिप को भी बात करता है कि किसी ऐसे इंसान से आप मिलेंगे um, जो आपका फ्रेंड बनेगा, लॉन्ग लास्टिंग फ्रेंड बनेगा। ये ये इंसान भी हो सकता है जो आपके हार्ट को ओपन करे, ठीक है, as a friend, as a lover, या ये इंसान के पास ये फाइनेंशियली जो है वो स्टेबल भी हो सकता है, ठीक है। आपका फ्रेंड फाइनेंशियली भी आपकी हेल्प कर सकता है इस मंथ, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है, या आपका लवर या आपका हस्बैंड या पार्टनर। लेकिन कोई यहाँ पे है जिसके साथ आपका कन्फ्लिक्ट है और वो इंसान आपके साथ पीस चाहता है, वो चाहता है कि आप इस रिलेशनशिप में मज़ीद मिसअंडरस्टैंडिंग्स ना हो और ये इंसान आपकी तरफ एक्शन लेगा। Let's see for group number one और आप लोगों की लाइफ में इस मंथ क्या होने वाला है। आपको ख़ुद भी बैलेंस करने की ज़रूरत है विद यिन एंड यांग, और यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट है, आपको ख़ुद भी बैलेंस की ज़रूरत है। अगर आपका किसी के साथ कोई कन्फ्लिक्ट है, आप पीस लेके जाओ, आप उनसे मैसेज की बात करो। आप सोच रहे हो किसी के साथ मैसेज करना या किसी से बात करना, डेफिनेटली do it. हो सकता है उस इंसान को समझ ना आ रही हो आपसे कैसे बात करें, आपको अगर समझ है तो आप खुद बात कर लो, ठीक है। Now let's we have a travel. So या हो सकता है कि कहीं आपको ट्रैवल करना पड़े um, इस मंथ, लेकिन यहाँ पे टैलेंट है। सो आप में से कुछ लोग अपना इस मंथ अपना टैलेंट दिखाएंगे, ठीक है। कोई ऐसा कोई, जैसे मैंने आपसे कहा, कोई एक्शन लेना है, आपने अपना टैलेंट दिखाना है, स्किल दिखानी है, किसी के साथ वर्क करना है, पार्टनरशिप करनी है, वो भी बहुत अच्छी चीज़ है। We have a life purpose, या आप में से कुछ लोग इस मंथ से ही आप अपने लाइफ पर्पस को ज्वाइन करोगे, या आपको पता चल जाएगा कि आपको बेसिकली करना क्या है, आगे क्या करना है विद योर लाइफ पर्पस। और कार्ड देखते हैं आपके लिए अगर कोई निकलता है तो। या we have lighten your load. तो आप में से काफ़ी सारे लोग आम, ये जो आपका फ्रेंड है या जिसके साथ भी आपका पार्टनरशिप चल रही है या ये जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही है, लाइटन योर लोड मतलब कोशिश करें कि आप इस बर्डन को रिलीज़ करें, अपनी लाइफ में पीस लाने की कोशिश करें। और आप में से जो लोग बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, थोड़ा सा टाइम अपने लिए, आप अगर बहुत दिन रात मेहनत कर रहे हैं और आप बहुत एग्जॉस्टेड हो चुके हैं, आपकी हेल्थ पे भी अफेक्ट हो रहा है, तो ये उन लोगों के लिए है। थोड़ा सा पार्टी का टाइम भी बनता है, फ़न का भी टाइम बनता है लाइफ में, फ़न और एडवेंचर और पार्टी भी लाएं ताकि आप अपने आप को बैलेंस रखें लाइफ में, आपकी हेल्थ में भी बैलेंस रहे। वी हैव अ कमिटमेंट, या कोई डेफिनेटली आपके साथ सीरियस है और आपको कमिटमेंट देना चाहता है, या आप हो सकता है मैनिफेस्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में कमिटमेंट और आपको मिलेगी बहुत जल्द with this person, man holding a coin. ये इंसान काफ़ी सीरियस है और रिलेशनशिप को लेके भी सीरियस होगा। ये इंसान टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन हो सकता है।
या पाइसिस कैंसर स्कॉर्पियो या ये आपका साइन भी हो सकता है। और यहाँ पे हमारे पास जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस का साइन भी है, ठीक है। लेकिन आप जो भी हैं आप एक दूसरे से अपोजिट हैं। यहाँ पे भी ब्लैक एंड वाइट है, टू बर्ड्स हैं, वहाँ पे ब्लैक एंड वाइट है, यिन एंड यांग है। आप दोनों एक दूसरे से टोटली अपोजिट हो, मतलब आपकी सोच कुछ और है, उनकी सोच कुछ और है। वो कुछ और करना चाहते हैं, आप कुछ और करना चाहते हो। तो हो सकता है इस बात पे आपके पे ही आपका हमेशा कन्फ्लिक्ट रहता है, झगड़ा रहता है, प्रॉब्लम रहती है। लेकिन at the end of the day आप दोनों का हार्ट एक दूसरे के लिए बीट करता है या करेगा, क्योंकि ये काफ़ी रोमांटिक रिलेशनशिप होगा। आप दोनों एक दूसरे से लव करते हो, आ, या ये आपका लवर है या आपका फ्रेंड है, मतलब कुछ भी हो जाए, लड़ झगड़ के भी आपका हस्बैंड या वाइफ भी हो सकते हैं आप दोनों, मतलब लड़ झगड़ के भी आप हमेशा फिर एक साथ ही हो जाते हैं। मतलब ये इस तरह की एनर्जी है कि आपका कनेक्शन बहुत हार्ट चाकरा बेस्ड है, लव है वहाँ पे, पैशन है एक दूसरे के लिए, लव है, ट्रू लव। Let's see. अब यहाँ पे इस कार्ड से देखते हैं आपके लिए क्या निकलता है। We have a children, तो हो सकता है इस मंथ कुछ ना कुछ आपको चिल्ड्रन से रिलेटेड कोई गुड न्यूज़ मिलती है, कोई सेलिब्रेशन मिलती है विद द चिल्ड्रन, या चिल्ड्रन अफेक्ट कर रहे हैं आपकी लव लाइफ को, ये चीज़ भी हो सकती है यहाँ पे। या रिलीज़ योर एक्स, आप में से कुछ लोग आपको अपने एक्स को रिलीज़ करने की ज़रूरत है ताकि ये इंसान आपकी लाइफ में एंटर हो सके, या we have a new love definitely. तो आप में से कुछ लोग ये आप न्यू लव अट्रैक्ट कर रहे हो, लेकिन उससे पहले आपको अपने एक्स को रिलीज़ करना है, स्पेशली अगर आपके किसी के साथ बच्चे थे या आप ऐसे इंसान के साथ डील कर रहे थे जो मैरिड मैन था या वुमेन थी, उसको रिलीज़ करना पड़ेगा आपको ताकि आपकी लाइफ में ये न्यू लव आ सके, पीस आ सके। ये वो इंसान भी हो सकता है जो वो इंसान अपने अपने एक्स को रिलीज़ कर रहा है, ठीक है। आपकी लाइफ में अगर कोई एक्स नहीं है, कोई एक्स शख्स नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये इंसान हो सकता है इस वक्त फोकस कर रहा है अपनी हीलिंग पे, अपने इनर चाइल्ड पे या अपने बच्चों पे फोकस है। अगर वो सिंगल पेरेंट है तो वो एक्स को रिलीज़ कर रहे हैं और आप उनके लिए न्यू लव हो गए, या ये आपका न्यू लव है, जो भी है, but it's a new love, it's a new beginning, एक न्यू लाइफ की एनर्जी है। We have a soulmate, या तो ये आपका सोलमेट है, you are dealing with your soulmate, या आपका सोलमेट आपकी लाइफ में एंटर होने वाला है और आप दोनों के दरमियान में बहुत ही रोमांटिक फीलिंग्स होंगी, बहुत ज़्यादा। जैसे मैंने आपसे कहा, ये हार्ट चाकरा बेस्ड पे लव है, मतलब ट्रू लव है। चाहे कुछ भी हो जाए, आप जितने भी अपोजिट हैं, आप फिर भी एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। तो ये आपकी रीडिंग है, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Like, share and subscribe. Hello group number two, आपका अगर लेटर एन टू जी है और आपने ये वाला कार्ड चूज़ किया है, वेलकम ऑन योर रीडिंग। देखते हैं मई 2022 में आपके लिए क्या होने वाला है, लव, करियर, लाइफ, ओवरऑल क्या एनर्जीज हैं, क्या फॉर्चून है, गुड ब्लेसिंग्स आपके लिए आ रही हैं। लेट्स सी। सो ये मैसेज है, लेट्स सी इसके पीछे we have a soulmate. Your soulmate is already with you in spirit, believe this and they will manifest physically. तो आप या तो ऑलरेडी इनको मिल चुके हो और आप दोनों के दरमियान में इस वक्त सेपरेशन है, थ्री डी वर्ल्ड में आप अभी एक दूसरे को नहीं मिले हो रियलिटी में, तो वो बहुत जल्द आप उनको मैनिफेस्ट करोगे और वो आपके सामने आएंगे या अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करेंगे या आपकी यूनियन होगी। और लोग जो लोग सिंगल हैं, मुझे लगता है आप डेफिनेटली मैनिफेस्ट करें हो ऐसा पार्टनर जो आपको समझे, आपको लव करे जितना आप उनसे लव करोगे, ठीक है। तो आप डेफिनेटली अपने सोलमेट को मैनिफेस्ट कर रहे हो, अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी लाइफ में। तो आपको डेफिनेटली मैनिफेस्ट करना है कि किस तरह का पार्टनर आपको चाहिए, चाहे आप लड़की हो या लड़का, सिंगल हो, तो आपको देखना है, आप जर्नल भी कर सकते हो, लिख भी सकते हो कि आपको किस तरह का पार्टनर चाहिए, क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए आपके पार्टनर में और क्या क्वालिटीज़ आपके अंदर हैं जो आप उस इंसान को हेल्प कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह का पार्टनर मैनिफेस्ट करें, क्योंकि लोग ज़्यादातर यही लिखते हैं I want a rich man, wealthy man. देखिए रिच और वेल्थी की कोई बात नहीं है, ठीक है। वो अमीर हो और वेल्थी हो और वो आपको सुकून ना दे, आप उसके साथ खुश ना हो, क्या करेंगे ऐसे पैसे का, घर का, बंगले का या ऐसी चीज़ों का क्या करेंगे आप, कार का, गाड़ी का, ठीक है ना। लोग कहते हैं कि पैसा सब कुछ होता है, या पैसा is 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 definitely money is important रहने के लिए, लेकिन at the end of the day आपको एक ऐसे इंसान के साथ रहना होता है जो आपको समझे, आपको अंडरस्टैंड करे, ठीक है, आपको तकलीफ़ ना करे, आपको हर्ट ना करे, आपको आम, आप आपको कंट्रोल ना करे, आपके साथ गेम्स ना खेले, ठीक है, आपके साथ जेन्युइन हो, ठीक है, ऑनेस्ट हो। अगर आपको इस तरह का पार्टनर चाहिए तो आप वो क्वालिटीज़ लिखें उस इंसान की कि आपको किस तरह का पार्टनर हो। फॉर एग्जांपल, अगर आप केयरिंग हो, आप चाहते हो कि आपको केयरिंग मिले, सेंसिटिव पार्टनर हो, अंडरस्टैंडिंग हो, मैच्योर हो, स्पिरिचुअल हो, हीलर हो, मतलब इस तरह की एनर्जी जो जिस तरह भी हो। लेकिन अगर आप रिच, वेल्थी और इस तरह की चीज़ें लिखेंगे तो डेफिनेटली अपने माइंड में रखिए कि आपको किस तरह का पार्टनर चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करें, जर्नल लिखें, वैसे लिखें या वैसे अपने दिमाग में आपको एक आइडिया होना चाहिए। जब आप दुआ मांग रहे हैं, प्रे कर रहे हैं कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस तरह का पार्टनर मांग रहे हो। अगर आप कंफ्यूज हो तो फिर तो आपको ऐसे कुछ भी नहीं मिलेगा। आपको समझना चाहिए कि आपको किस तरह का पार्टनर चाहिए। Let's see मज़ीद आपकी लाइफ में क्या है। We have the thinking man, we have a in way, interesting, we have a strategy, hmm interesting, we have yang, या it's a masculine, very masculine energy. ये जो भी इंसान आपके साथ आप डील कर रहे हो ये मैस्कुलिन है, ये जो भी इंसान आपके बारे में सोच रहा है वो काफ़ी मैस्कुलिन है। हाँ, या या तो आपके अंदर ये मैस्कुलिन एनर्जी है, आप काफ़ी मैस्कुलिन हो, चाहे आप लड़की भी हो, आपके अंदर ये यंग एनर्जी हो सकती है, या इस मंथ आपके अंदर यंग एनर्जी आएगी, आप एक्शन लोगे किसी की तरफ जिसके बारे में भी आप सोच रहे हो। एक स्ट्रैटेजी, एक प्लान के साथ आप जाओगे, उस इंसान से बात करोगे। ये स्ट्रैटेजी और प्लान आपकी आपकी डीलिंग हो सकती है किसी ऐसे इंसान के साथ भी जो आपका गुरु है, मेंटोर है, फादर है, ब्रदर है, आपका आपका बॉस है, सीनियर है, मतलब कोई भी ऐसा इंसान जिस मैस्कुलिन एनर्जी के साथ आपको डील करना पड़ेगा। और अगर ये रोमांटिक है तो definitely this person is thinking about you. We have a flexible, या we have deception and envy. Envy is coming twice. Oh my God. We have disconnect and boredom. It's came up reverse. So Four of Cups reverse, and we have a suffering and silence. Okay. तो मुझे लगता है कि आप में से कुछ लोग ये इंसान, देखिए मैं आपको एक बात बताती हूँ यहाँ पे, एक तो या तो ये इंसान आपसे जेलस है, ठीक है, इस इंसान की बुरी नज़र है आप पे, क्योंकि ये इंसान आपसे बदला लेना चाहता है या ये इंसान खुश नहीं है, जेलस है, ठीक है, क्योंकि आपने इस इंसान को छोड़ दिया है विद अ सफरिंग इन साइलेंस, ठीक है। ये इंसान साइलेंस में सफ़र कर रहा है और इस इंसान को लगता है कि आपकी लाइफ ठीक जा रही है, आप उस, उस इंसान को पीछे छोड़ के आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, आप नए नए लोगों से मिल रहे हो या आप न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आपकी लाइफ में आ रही हैं और ये इंसान वहीं का वहीं खड़ा है। अब ये जेलस ये आपका लवर भी हो सकता है, आपका एक्स भी हो सकता है और कुछ लोगों के लिए या ये लोग हैं जो जेलस हो रहे हैं आपसे, ठीक है, क्योंकि ये लोग देख रहे हैं कि आपकी लाइफ में कितनी तरक्की हो रही है with the yang energy, masculine energy, the thinking man and in way and strategy. आप अपनी लाइफ में एक स्ट्रैटेजी के साथ आगे जा रहे हो, प्लान कर रहे हो। आप नहीं चाहते कि लोग देखें कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, या आप अगर इस वक्त कुछ प्लान कर रहे हो, मैं पहली बात बता दूँ, कुछ प्लान कर रहे हो करने का, कुछ ख़रीदने का, कुछ परचेज़ करने का, for example your house, your car, ठीक है, आपका बिजनेस, आप कुछ भी प्लान करो, कहीं बाहर जाना चाहते हो, आपने किसी को बताना नहीं है। पहली बात तो ये, क्योंकि आपके बहुत बड़े हेटर्स हैं, जेलस हैं, लोग जेलस होंगे, specially your relatives, friends, family members, ये, ये आपके एक्स लवर भी हैं, पीपल भी हैं, आपके अगर फैंस भी हैं तो वहाँ पे हेटर्स हो सकते हैं, फैंस भी हैं और हेटर्स भी हैं। अगर आपका कोई प्लेटफॉर्म है, कुछ ऐसा काम आप करते हो जहाँ पे आपको ऐसे लोगों के साथ डील करना पड़ता है और आप फ्लेक्सिबल होना है आपने, ठीक है, तो आपको ऐसे लोगों के साथ वास्ता पड़ सकता है। अब मैं एक और बात करूँगी यहाँ पे, जिस इंसान के साथ आप डील कर रहे हो या जो इंसान आपके पास आना चाहता है, एक्शन लेना चाहता है, ये आपका सोलमेट है, ठीक है, लवर है आपका, with the yang energy, masculine energy है। ये इंसान ऐसी स्ट्रैटेजी और प्लान के साथ आपके पास आना चाहता है कि लोग जेलस ना हो। तो हो सकता है इस इंसान के हेटर्स हैं, इस इंसान से लोग जेलस हैं या आपसे जेलस हैं, मतलब आप दोनों के हेटर्स भी हो सकते हैं, क्योंकि ये कार्ड उस इंसान की तरफ भी आ रहा है और आपकी तरफ भी आ रहा है। आप दोनों के जेलस हैं, आप दोनों के हेटर्स हैं, और अगर आप दोनों रिलेशनशिप में आओगे तब भी लोग बहुत ज़्यादा हेट करेंगे। ये चीज़ भी मुझे नज़र आ रही है। या इस इंसान को पता है कि लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इस इंसान की अपनी फैमिली जेलस होगी, इस इंसान के लोग जेलस होंगे, कम्युनिटी जेलस होगी, जो भी है। और इधर से आपकी फैमिली में भी आपके लोग भी इधर जो भी लोगों को पता चलेगा वो जेलस होंगे कि इसको कैसे ये चीज़ मिल गई। आप, आपके अंदर एक्वेरियस हो सकता है, आप एक्वेरियस साइन हो सकते हो, आप जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकते हो, आप वाटर साइन हो सकते हो, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ठीक है, या ये इंसान की ये एनर्जी हो सकती है, लेकिन काफ़ी मैस्कुलिन एनर्जी है। तो अगर ये मैस्कुलिन है तो ये इंसान एरीज हो सकता है, जेमिनाई, लियो, स्कॉर्पियो, कैप्रिकॉन, ये वाले प्लेसमेंट्स हैं इस इंसान के चार्ट में या आपके चार्ट में हो सकते हैं, ठीक है, ये, ये साइन हो सकता है इस इंसान का। लेकिन यहाँ पे जेलस होंगे लोग आप दोनों के रिलेशनशिप से। तो ये इंसान एक स्ट्रैटेजी, एक प्लान के साथ आपके पास आना चाहता है ताकि लोग जेलस ना हो। ये आपके जेलस और हेटर्स भी हैं जो आपके पास आना चाहते हैं, आपसे बातें उगलवाना चाहते हैं, तो केयरफुल रहना है आपने।
आपने फ्लेक्सिबल रहना है, हर तरह के लोगों से आपका वास्ता पड़ेगा इस मंथ, या ऐसी जगह पे आप जाएंगे जहाँ पे काफ़ी आपके हेटर्स हैं जो या आपको फेस करना पड़ेगा इस मंथ शायद, ठीक है। लेकिन आपने फ्लेक्सिबल रहना है, आपने अपने अपनी लाइफ को कंट्रोल में रखना है, इन लोगों की वजह से अपनी लाइफ को या अपने पीस को डिस्टर्ब नहीं करना है। आ, मुझे लगता है आप में से काफ़ी सारे लोग डेफिनेटली कुछ प्लान कर रहे हैं, कुछ ख़रीदने का या कुछ आगे करने का। आप में से कुछ लोगों को आ, हो सकता है because it's it's like a evil eye with a suffering in silence and deception. आप ईवल आई, आपके ऊपर ईवल आई है, मतलब हो सकती है आप पे ईवल आई या इस मंथ हो सकती है, क्योंकि वो लोग चाहते हैं कि आप सफ़र करो, आप आगे आगे ना जाओ, आप आपको सक्सेस ना मिले, आपको खुशियाँ ना मिलें। तो ये डेफिनेटली बहुत ही जो भी हैं आप अपने आप को, मैं इस तरह की रीडिंग करती नहीं हूँ, लेकिन ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है तो इसलिए मैंने आपको बताना ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो कुछ भी, अगर आपके घर कोई रिश्ता भी आता है किसी अच्छे लड़के का या अच्छी लड़की का, तो आपने बताना नहीं है किसी को। ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। आप दोनों के जेलस हैं, स्पेशली आपके जेलस बहुत हो सकते हैं, हेटर्स हो सकते हैं, या इस इंसान के, जो भी है। यहाँ पे कुछ लफड़ा लग रहा है मेरे को, ठीक है ना, जेलसी का। इस मंथ हो सकता है आप कोई स्ट्रैटेजी, कोई प्लान कर रहे हो, कोई एक्शन ले रहे हो, तो वहाँ पे भी कोई जेलस लोग हो सकते हैं। कोई आपको ये भी देख सकता है कि आपको ये चीज़ क्यों मिल रही है, ठीक है, आप क्यों सक्सेस पा रहे हो, या कोई आपके ख़िलाफ़ भी कोई बात कर सकता है, कोई रूमर फैला सकता है। आपने फ्लेक्सिबल रहना, ये आपकी की है। Let's see आप लोगों की लाइफ में मज़ीद क्या होने वाला है इस मंथ। आपको एक प्रॉपर प्लानिंग और स्ट्रैटेजी के साथ आगे काम करना है, कैरियर की तरफ जाना है या लव की तरफ, जहाँ पे भी आप जाना है, फ्लेक्सिबल होकर सोच समझ के दोनों तरफ से देखना है आपने कि क्या हो रहा है। या ये इंसान इस वक्त आपके साथ फ्लेक्सिबल या करेज, आप लियो हो सकते हैं या ये इंसान लियो है, ये करेज है। तो आप में से काफ़ी सारे लोग आपको हिम्मत और फ्लेक्सिबिलिटी के साथ काम लेना है। हम्म, करेज, स्ट्रेंथ, आपको इस मंथ एक स्ट्रैटेजी के साथ, एक करेज के साथ आगे भी बढ़ना है। आपको कुछ करना है ऐसा आम, जो काफ़ी सारे लोगों को जेलस कर सकता है, या आपके अपनी फैमिली वाले या कुछ लोग भी होंगे वो कहेंगे कि ये चीज़ मत करो, but you have to do it with the courage. ये इंसान भी हो सकता है जो आपकी तरफ आ रहा है विद लियो मैस्कुलिन एनर्जी, मतलब ये इंसान के अंदर इतनी हिम्मत होगी वो आपकी तरफ आएगा, एक्शन लेगा और आपसे बात करेगा। You also have a spirit guide, या मुझे लगता है आपको प्रोटेक्शन हासिल है अपने गाइड्स की तरफ से, आप प्रोटेक्टेड हो, आपको ये परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुछ ऐसा ज़रूर है जिसमें आपके ऊपर ईवल आई है या लोग आपसे जेलस हैं, इस इंसान से भी। और अगर आप रिलेशनशिप में आ रहे हो सोलमेट के साथ, लोग जेलस होंगे, जो भी है ये। या we have forgiveness, हो सकता है ये कोई पास्ट वाला लवर है जो आपके पास आए, आपसे माफ़ी मांगे, या कुछ लोगों के लिए ये फॉरगिवनेस आपको कोई आपका पीछे वाला कोई कोई ऐसा इंसान था जिसने कोई हरकत की थी आपसे पास्ट में जेलस होके, और फिर वो आपके पास दोबारा आएगा, तो उस उस इंसान पे ट्रस्ट मत करना, क्योंकि वो अभी भी जेलस है, अभी भी वो आपका दुश्मन ही है, ईवल आई है उस इंसान की। हो सकता है ये पास्ट वाला कोई इंसान है जो आपके पास वापस आए कि मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हें ऐसे बात की थी या मैंने तुम्हारे साथ ऐसा किया था पास्ट में, लेकिन केयरफुल रहना है आपने, ये इंसान जो है डेफिनेटली माफ़ बेशक कर दें अपने पीस के लिए, अपने सुकून के लिए, लेकिन दोबारा ट्रस्ट करना वाली गलती मत करना इस इंसान पे। अगर इस इंसान ने आपको धोखा दिया है, चीट किया है, झूठ बोला है, डिसीटफुल था, इस इंसान ने गेम्स खेले हैं आपके साथ, आपके खिलाफ र्यूमर्स फैलाए हैं, जेलसी थी और हमेशा आपके खिलाफ जेलस होता है, तो मुझे लगता है इस मंथ आपको सामने बहुत सारे ऐसे लोगों के चेहरे नज़र आएंगे, आपको नज़र आएगा कौन आपका है कौन नहीं है, लेकिन कोई माफ़ी मांगने भी आएगा। या ये सिर्फ सिर्फ आपके कॉन्फिडेंस की बात करता है। आप जहाँ पे भी, जिस लेवल पे भी जाओगे या जो भी करना चाहते हो, आपने अपना कॉन्फिडेंट दिखाना है। इस लव रिलेशनशिप में भी आपको अपना with the courage and confident, लोग आपके करेज और कॉन्फिडेंट से भी जेलस हैं, ये भी मैं आपको बता दूँ। लोग आपके पास, मुझे लगता है जो आपके पास जो स्ट्रेंथ है, जो स्पिरिट गाइड्स हैं आपके, जो आपका जो कॉन्फिडेंट है, जितने आप बोल्ड हो, उससे जेलस हैं आपके, ठीक है ना, वो भी जेलस होंगे लोग। और इस इंसान को वो चीज़ पसंद आएगी आप में, द बोल्डनेस, कॉन्फिडेंट, और आप, आप कितने स्पिरिचुअल हो, आप हीलर हो, आप फिर भी लोगों को माफ़ कर देते हो, लेकिन ये लोग आपके फिर भी पीछे हैं। सो, आपने सोच समझ के जो है वो आ, अपनी लाइफ में आगे डिसीजन लेना है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना, ठीक है ना। ये ना हो कि फिर आ, मसला हो जाए आपके लिए। So let's see love relationship में आपके लिए क्या है फ्रॉम रोमांस। इस मंथ आपने अपने करेज और कॉन्फिडेंस के साथ आपने अपनी स्ट्रैटेजी भी बनानी है, कुछ ऐसा काम भी करना है आपने जो आपकी, अगर आप यहाँ पे अकेले बैठे रोते रहेंगे तो आप रोते ही रहेंगे। ये रोने वाला टाइम नहीं है, आपका टाइम आ गया with the four of cups reverse. निकल के अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को देखें एंड ग्रैब करें जो चीज़ आपको चाहिए, प्लान एंड स्ट्रैटेजी और प्लान के साथ। मैंने पहले बोला है ये इक्लिप्स जो है वो आपकी लाइफ में बहुत बड़ा शिफ्ट लाते हैं, और आपकी जो शिफ्ट में स्पेशली इस पाइल के लिए आपके अंदर ये करेज आएगा, स्ट्रेंथ आएगी, कॉन्फिडेंट आएगा, और ये लोग आपको देखेंगे कि आप तो बिल्कुल चेंज हो गए हो, और यही चीज़ आपके अंदर होनी चाहिए। Be bold, be confident, be strong. मैं ये नहीं कह रही कि आप बिल्कुल जाके बैड एस और बिच बन जाओ, नहीं, बी काइंड, बी हम्बल, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कौन आपका अपना है, कौन आपका दुश्मन है। और ऐसे लोगों को बार बार मौका मत दें जो आपको सिर्फ हर्ट करने आते हैं, आपके बारे में र्यूमर्स फैलाते हैं, आपके हेटर्स हैं, जेलस हैं, उनको अलग करें अपनी लाइफ से। और आपने करना है, क्योंकि ये ये बाद में आपके आपके लिए यही लोग रोड़े अटकाएंगे आपके रास्ते में, आपकी शादी के मामले में, आपके सोलमेट के मामले में, आपके लव के मामले में, या जब भी आपको सक्सेस मिलेगी ये लोग जेलस होंगे। Let's see now. ये आपका एक्स भी हो सकता है जेलस होगा कि आपकी लाइफ में कोई और आ रहा है या आप किसी और रिलेशनशिप में जा रहे हो। We have a forgiving and learning, या तो हो सकता है ये कोई पास से वापस आ रहा है जो आपसे माफ़ी मांगना चाहता है। यहाँ पे दो दफ़ा फॉरगिवनेस है, लेकिन उस इंसान के भी जेलस हैं और आपके भी हेटर्स हैं। या हो सकता है किसी ने आप दोनों के दरमियान में झगड़ा करवाया था और आप ब्रेकअप हो गया था। ये बेवकूफ़ी दोबारा नहीं करनी, किसी की बातों में आके आपने इस रिलेशनशिप को ख़त्म नहीं करना। ये इंसान आपका सोलमेट है और आपकी लाइफ में आना ही चाहता है और आएगा, चाहे वो आप अभी मिलोगे इस इंसान से या बाद में। हो सकता है ये इंसान आपसे माफ़ी मांगने आए या आपको इस इंसान को माफ़ कर देना चाहिए। हो सकता है इस इंसान को किसी ने भड़काया था आपके ख़िलाफ़।
लेकिन जो भी है, ये इंसान आपकी तरफ आएगा करेज और स्ट्रेंथ और कॉन्फिडेंस के साथ, एक स्ट्रेटजी, एक प्लान के साथ आपसे बात करना चाहता है। लेकिन या सोलमेट और आप इसके साथ सेपरेशन में हो या इस वक्त आप इनको मिले ही नहीं हो, तो ये इंसान आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट कर रहा है, आपको अट्रैक्ट कर रहा है। या आप इस इंसान के साथ इस वक्त अभी फ्लर्ट कर रहे हो, आप दोनों के दरमियान में फ्लर्टिंग चल रही है, एक दूसरे के साथ फ्लर्ट, गपशप, you know. Finances and career भी है जो अफेक्ट कर रहा है आपके रिलेशनशिप को, या करेगा, या आप इनको फाइनेंसेस और कैरियर के थ्रू भी मिलोगे, ठीक है, या फ्लर्टिंग के थ्रू जब आप फ्लर्ट करोगे, आपके अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि एंड बोल्ड इनफ, अगर आपको कोई पसंद है go and tell this person. या बहुत डिफिकल्ट होता है लोगों के लिए, स्पेशली जब कहते हैं कि ओ लड़कियों को ये नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए भाई? जब आप किसी को पसंद करते हैं go and tell them. At least आपको ये तो पता होगा ना कि आप, आ, आप उस इंसान को बता रहे हो that you like them, right. अब ये अगले की मर्ज़ी है कि वो आपको यस बोलता है या नो बोलता है। एटलीस्ट आपको तो कभी कोई रिग्रेट नहीं होगा ना कि आपने आ, बताया नहीं था इस इंसान को, ठीक है, चाहे आप लड़के भी हो। सो अगर आप किसी को लाइक करते हैं, go and tell them. We have engagement, तो कुछ लोगों के लिए एंगेजमेंट होगी आपकी इस इंसान के साथ, या आप इस इंसान को किसी एंगेजमेंट, फाइनेंसेस, कैरियर के थ्रू भी मिलोगे, ठीक है। ये चीज़ भी मुझे नज़र आ रही है। ये आपकी एंगेजमेंट भी है जो ये इंसान आपके साथ करना चाहता है। अगर आप इस इंसान को ऑलरेडी जानते हो और आपके दरमियान में सेपरेट है, सेपरेशन हो गई है, ये इंसान वापस आएगा, माफ़ी मांगेगा आपसे, रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहता है, लेकिन बहुत सारे लोग जेलस होंगे आपकी इस एंगेजमेंट से, आपकी इस कमिटमेंट से, आपकी इस शादी से। They are not happy. तो किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। आपको पता है कि मैं किस तरह की रीडिंग करती हूँ। मैं जैसे यहाँ पे रीडिंग नहीं करती, मैं आप लोगों को as a family, as a sister, ठीक है, आपको गाइड करती हूँ यहाँ पे। तो मेरा काम आपको गाइड करना है, आगे आपकी मर्ज़ी है। लेकिन यहाँ पे डेफिनेटली मुझे नज़र आ रहा है कि काफ़ी सारे लोग जेलस होंगे या हैं, या इस इंसान के कान भर रहे हैं कि ये चीज़ मत करो, और आपके भी तो उनका कोशिश ये होगी क्योंकि वो जेलस होंगे, वो नहीं चाहते कि आप दोनों एक साथ हो। और अगर ये कोई पास्ट वाला लवर भी आ रहा है तो आप, आपको अगर फील होता है कि ये आपका सोलमेट है, गो फॉर हिम। किसी और की नहीं सुननी बकवास, दोस्तों की, फैमिली की, या कोई बोले कि ये नहीं, ये तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। अगर आपको लगता है, आपको फील होता है कि ये इंसान जेन्युइनली आपसे लव करता है और माफ़ी मांग रहा है और रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहता है, गिव देम चांस, क्योंकि वो नहीं चाहेंगे कि आप दोनों दोबारा हो, ठीक है। एक स्ट्रैटेजी है, उनका प्लान है, वो जेलस है, वो नहीं चाहते कि आप दोनों एक दूसरे के साथ आओ। लेकिन अगर आपको फील होता है तो फिर इस रिलेशनशिप को कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि दिस इज़ योर सोलमेट, ये जो भी है ये आपका लवर, ठीक है ना। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye, like, share and subscribe, hit the notification bell.